हेलो फ्रेंड्स, UPSC Exam में आपका स्वागत है। सो, आज हम Class 11th का सिक्स चैप्टर यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं, geomorphic processes के बारे में हम यहाँ पे डिटेल में देखेंगे पार्ट नंबर वन में। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे इंट्रोडक्शन पार्ट शुरू करेंगे। सो, यहाँ पे जो हम मेनली स्टडी करेंगे अर्थ क्रस्ट, यहाँ पे उसका जो किस प्रकार से वो विकसित हुई है इसके बारे में देखेंगे, इनर लेयर्स जो हैं उनके बारे में देखेंगे, और जो क्रस्टल जो प्लेट्स होती हैं वो किस प्रकार से उन्होंने मूव किया या अब भी वो मूव कर रही हैं, ठीक है, इतनी स्लो मूव कर रही हैं कि हमें पता नहीं चलता उनके बारे में, इनके बारे में पढ़ेंगे। अर्थक्वेक्स हो गया, वोल्केनो हो गया, यहाँ पे रॉक्स, मिनरल्स, ठीक है, ये सभी यहाँ पे जो क्रस्ट जिनसे मिलके बनी होती है, सो इन सभी के बारे में हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। सो यहाँ पे जो लिथोस्फीयर है, अब इसे यहाँ पे डिवाइड करा गया है, कुछ यहाँ पे जो बड़ी-बड़ी जो प्लेट्स होती हैं और जो कुछ स्मॉल प्लेट्स होती हैं मेनली इरेगुलर शेप में देखने को मिलेंगी, जिन्हें लिथोस्फेरिक प्लेट्स बोला जाता है। सो ये मेनली कॉन्टिनेंटल और ओशनिक प्लेट्स यहाँ पे जो होती हैं, सो हम डायग्राम में देख लेते हैं। कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जिसकी बात कर रहे हैं या ओशनिक क्रस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे जो एस्थेनोस्फीयर है यहाँ पे मेनली इसके ऊपर वाला जो पोर्शन होता है, सो ये वाला हिस्सा यहाँ पे देखने को मिलता है, क्लियर है। सो जिसके बारे में हम यहाँ पे डिटेल में पढ़ेंगे कि ये किस प्रकार से मूव कर रही हैं। सो ऐसा बिलीव किया जाता है कि जो ये फ्लोट कर रही हैं कि इनके ऊपर जो मोल्टन मेंटल है, ठीक है, सो जो लेयर है यहाँ पे मेनली यहाँ पे क्रस्ट, फिर मेंटल, फिर यहाँ पे नीचे कोर यहाँ पे बनी हुई है। सो इसके बारे में हम लास्ट में डिटेल में देख चुके हैं। I hope आप प्लेलिस्ट यहाँ पे रेगुलरली देखते हुए आ रहे होंगे, फिर आपको यहाँ पे आसानी से समझ में आ जाएगा, क्लियर है। तो यहाँ पे ये फ्लोट कर रही है जो मोल्टन, मोल्टन जो मेंटल यहाँ पे जो लेयर है उसके ऊपर है, जिसे प्लास्टिक एस्थेनोस्फीयर भी बोला जाता है, क्लियर है। सो यहाँ पे कांस्टेंट मोशन यहाँ पे इनकी देखने को मिल रही है, क्लियर है। सो एस्थेनोस्फीयर इनके ऊपर यहाँ पे जो प्लेट्स हैं इनकी मूवमेंट देखने को मिल रही है। सो आप देख सकते हैं इसके बारे में हम यहाँ पे जो प्लेट्स की जो मूवमेंट किस प्रकार से होती है, ठीक है, सो किस प्रकार से कॉन्टिनेंट्स का निर्माण होता है, सो ये हमने लास्ट में देखा था। सो यहाँ पे ये जो मूवमेंट हो रही है, सो ये किस वजह से हो रही है, यहाँ पे जो हीट जनरेट हो रही है इंटीरियर ऑफ द अर्थ, उसकी वजह से यहाँ पे ये मूवमेंट कॉन्टिन्यूसली हो रही है। सो हमने जैसे पहले भी देखा था कि कन्वेक्शनल करंट का भी यहाँ पे बहुत बड़ा रोल होता है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो प्लेट्स हैं, ठीक है, वो मूव करती हैं। जैसे यहाँ पे मेंटल हो गया, सो इससे यहाँ पे जो, जो करंट्स, कन्वेक्शनल करंट्स जो मूव करता है, ठीक है, उसकी वजह से यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिलती है। जो क्रस्टल, जो क्रस्ट वाली यहाँ पे लेयर होती है, ठीक है, वो यहाँ पे ये जो प्लेट्स होती है वो रेगुलरली यहाँ पे मूव करती रहती है।
बहुत वैसे स्लो प्रोसेस होता है यहाँ पे इनका मूव करने का। सो अलग अलग चेंजेस यहाँ पे देखने को मिलते हैं और यहाँ पे ये जो प्लेट्स होती है ये इतनी स्लो मूव करती है, हर साल यहाँ पे मूव करती है कुछ फ्यू मिलीमीटर्स, ठीक है। हमें यहाँ पे बिल्कुल भी पता नहीं लगता यहाँ पे, ठीक है, कि कितनी स्लो यहाँ पे ये मूव कर रही हैं। सो अलग अलग चेंजेस यहाँ पे जो अर्थ की सरफेस है वहाँ पे देखने को मिलते हैं। सो यहाँ पे मेनली जो प्लेट्स है ये मूव हो रही हैं। सो मूवमेंट यहाँ पे जो प्लेट्स की होती है इसके ऊपर यहाँ पे अलग अलग फोर्सेस यहाँ पे लगती हैं, ठीक है। वो कौन कौन सी फोर्सेस है वो भी हम देख लेते हैं। सो मेनली इस चैनल के ऊपर आपको क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक के सभी सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे। साइंस सेवन से लेकर टेंथ तक की होगी, स्पोकन कोर्स, गवर्नमेंट एग्जाम सभी की वीडियो आपको मिल जाएगी इस चैनल के ऊपर। सो वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है, मैंने सभी की प्लेलिस्ट बना के रखी हुई है। सो यहाँ पे जो फोर्सेज होती है मेनली दो प्रकार की फोर्सेज होती हैं। एक तो होती है एंडोजेनिक फोर्स। एंडो का मतलब होता है यहाँ पे विद इन, जेनिक का मतलब होता है ओरिजिनेट, मतलब कि अंदर से ओरिजिनेट होना फोर्सेस, धरती की सतह से, उसे एंडोजेनिक फोर्सेस बोला जाता है। सो, दूसरे यहाँ पे एक्सोजेनिक, एक्सो का मतलब होता है एक्सटर्नल, मतलब जो बाहर से फोर्सेस लगती हैं, ठीक है, जैसे विंड हो गया, रिवर्स हो गया, ग्लेशियर्स हो गया। सो इनकी वजह से भी यहाँ पे जो फोर्सेस लगती हैं, सो ये बाहर से लगती हैं, ठीक है। इनके बारे में हम डिटेल में स्टडी करने वाले हैं यहाँ पे। सो एंडोजेनिक फोर्सेस यहाँ पे मेनली स्लो और सडन मूवमेंट्स इनकी देखने को मिलती है, ठीक है, जिस प्रकार से अर्थक्वेक हो गया, वोल्केनो हो गया, और यहाँ पे मास डिस्ट्रक्शन यहाँ पे देखने को मिलती है धरती की सतह के ऊपर। सो अर्थक्वेक्स के बारे में हमने डिटेल में देखा था लास्ट में, ठीक है, पी वेव्स हो गया, एस वेव हो गया, सो इन सभी के बारे में हम देख चुके हैं, ठीक है। तो दूसरी तरफ यहाँ पे जो एक्सोजेनिक फोर्सेस होती हैं, सो इसकी वजह से यहाँ पे क्या होता है कि जो रिलीफ्स या एलिवेशंस होते हैं वहां से यहाँ पे जो, जैसे कि अगर हम पहाड़ों की बात करें, ठीक है, तो पहाड़ों में क्या होता है कि जो रिवर होती है वो फ्लो करती है। सो रिवर अपने साथ यहाँ पे जो मिट्टी यहाँ जो पहाड़ों के जो छोटे छोटे कण हैं वो अपने साथ यहाँ पे ले आती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्लेन एरियाज हो गए या जहाँ पे डिप्रेशंस होते हैं उन सभी को यहाँ पे भर देती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो एक्सोजेनिक फोर्सेज है वो कार्य करती हैं। सो डायग्राम में देख लेते हैं। सो इस प्रकार से यहाँ पे, ठीक है, तो अपने साथ यहाँ पे बहुत सारा ये जो सामान होता है यहाँ पे जो एक्सटर्नल फोर्सेज लगती हैं, विंड्स हो गया, रिवर्स हो गया, ठीक है, इनके द्वारा यहाँ पे जो अपने साथ ये बहुत सारे जो छोटे छोटे कण लेके आती है उन्हें डिप्रेशंस या जो प्लेन एरियाज है वहां पे बिछा देती हैं, ठीक है। सो अलग अलग यहाँ पे फोर्सेज इनके ऊपर देखने को मिलती हैं। सो यहाँ पे ये जो प्रोसेस होता है, ठीक है, वेयरिंग डाउन का, ये जो रिलीफ वेरिएशंस यहाँ पे धरती की सतह के ऊपर देखने को मिलती है जैसे इरोजन के थ्रू, तो इसे क्या बोला जाता है, इस प्रोसेस को ग्रेडेशंस बोला जाता है। क्लियर है। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं हम। सो यहाँ पे जो अर्थ की मूवमेंट हो रही है ये मेनली दो फोर्सेस की वजह से हो रही है। एक तो हो गया एंडोजेनिक फोर्स और दूसरा हो गया एक्सोजेनिक फोर्स। एंडोजेनिक फोर्स यहाँ पे दो हिस्सों में से डिवाइड किया जाता है, एक तो होती है सडन फोर्सेस और एक होता है स्लो फोर्सेस। सडन फोर्सेस में अर्थक्वेक, वोल्केनो, लैंडस्लाइड्स ये देखने को मिलेंगे।
स्लो प्रोसेस, जो स्लो फोर्सेस होते हैं उसमें डायस्ट्रोफिक फोर्सेस देखने को मिलेंगी। अब यहाँ पे जो सेकंड टाइप है एक्सोजेनिक फोर्स, इसमें मेनली जो इरोजनल और डेपोजिशनल, ठीक है, यहाँ पे ये सभी चीजें होती हैं, जैसे रिवर हो गया, विंड, सी वेव्स, ग्लेशियर्स, तो ये सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा। सो चलिए वन बाय हम डिटेल में स्टडी करते हैं इन सभी को। geomorphic process क्या होता है? सो एंडोजेनिक और एक्सोजेनिक फोर्सेस की वजह से यहाँ पे जो फिजिकल स्ट्रेस इनकी वजह से प्रोड्यूस होता है, केमिकल एक्शन यहाँ पे देखने को मिलते हैं अर्थ के ऊपर। सो जो मटेरियल्स, ठीक है, यहाँ पे इनमें बहुत सारे जो चेंजेस आते हैं जिनकी वजह से जो मेन चेंजेस किस में आते हैं, जो धरती की सरफेस होती है उसमें बहुत सारे बदलाव देखने को मिलते हैं, जिसे geomorphic process बोला जाता है। क्लियर है? अब जैसे जैसे कि माउंटेन्स का बनना हो गया, प्लेट्यूज हो गए, प्लेन्स हो गए, इस प्रकार से बहुत सारी ये जितनी भी चीजें हो रही हैं इन सभी को geomorphic processes बोला जाता है। क्लियर है? तो यहाँ पे अगर एक्सोजेनिक एलिमेंट्स के बारे में देखें तो जैसे कि वाटर हो गया, आइस हो गया, विंड हो गया, तो ये कैपेबल होते हैं यहाँ पे ट्रांसपोर्ट करना अर्थ मटेरियल, ठीक है। तो उसे क्या बोला जाता है, उसे जियोमॉर्फिक एजेंट बोला जाता है, ठीक है। जैसे कि हम पहले भी बात कर चुके हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे पहाड़ों के ऊपर जैसे ये जो पानी फ्लो करता है, ठीक है, रिवर्स यहाँ पे अपने साथ यहाँ पे छोटे-छोटे कण लाती है, ठीक है, उसे डिप्रेशन जो होते हैं प्लेन एरिया वहाँ पे बिछाने का कार्य करती है। ये जितनी भी होती हैं इन्हें जियोमॉर्फिक एजेंट बोला जाता है। अब यहाँ पे जब ये जो एलिमेंट्स होते हैं, यहाँ पे ये जो एलिमेंट्स होते हैं, अब यहाँ पे जैसे पानी के साथ इनकी जो गति होती है या हवाओं के साथ हो गया, ठीक है, ग्लेशियर्स के साथ हो गया, इनकी जो गति होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अब यहाँ पे ये जो मटेरियल्स होते हैं उन्हें अपनी पर्टिकुलर प्लेस से वो रिमूव करते हैं और उसे ट्रांसपोर्ट करते हैं, ठीक है, यहाँ पे जो लोअर लेवल होता है वहाँ पे जाके वो डिपॉजिट कर देते हैं इन्हें। अब यहाँ पे ये जो एजेंट होते हैं, अब जैसे रनिंग वाटर हो गया, moving ice masses, wind, waves, currents, ठीक है, ये जितने भी हो गए जो रिमूव करते हैं, ट्रांसपोर्ट करते हैं और डिपॉजिट करते हैं जो अर्थ मटेरियल्स को। क्लियर है? इन सभी को यहाँ पे क्या बोला जाता है, इन्हें जियोमॉर्फिक एजेंट बोला जाता है। रनिंग वाटर हो गया, ग्राउंड वाटर हो गया, ग्लेशियर विंड हो गया, वेव्स हो गया, ठीक है, इन सभी को जियोमॉर्फिक एजेंट्स बोला जाता है। मतलब इनके द्वारा ही ये सभी कार्य किए जा रहे हैं कि यहाँ पे जैसे अलग-अलग स्ट्रक्चर्स का इनके द्वारा निर्माण किया जा रहा है, ठीक है, तो इन्हें एजेंट बोला जाता है। अब जैसे अगर हम रियल लाइफ एग्जांपल देखें तो एजेंट के जो मेनली जो एजेंट होते हैं उनका काम क्या होता है, जैसे कि जो एक जगह से, एक कंट्री से दूसरी कंट्री अब कई लोगों का अगर पहुंचाना है तो बहुत सारे लोग होते हैं जो एजेंट के थ्रू यहाँ पे जाते हैं, ठीक है। तो उनका कार्य क्या होता है कि एक आदमी को इंडिया से let's suppose कि यहाँ पे यूएसए में पहुंचाना है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे ये वाले जो एजेंट होते हैं सो इनकी मदद से ही ये जो मटेरियल्स होते हैं अर्थ के मटेरियल, उन्हें एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का कार्य किया जाता है। तो इन्हें जियोमॉर्फिक एजेंट आप इससे याद रख सकते हैं, तो इन्हें जियोमॉर्फिक एजेंट बोला जाता है। क्लियर है? और ग्रेविटी भी यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इस प्रोसेस में।
सो, यहाँ पे एक डायरेक्शनल फोर्स है, यहाँ पे जितनी भी एक्टिविटीज हो रही है डाउन स्लोप मूवमेंट्स, ठीक है, मैटर्स यहाँ पे जो नीचे आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, तो बिना ग्रेविटी और ग्रेडियंट्स के बिना यहाँ पे कोई मोबिलिटी नहीं होगी, ठीक है, इनमें गति नहीं होगी, ठीक है, अदरवाइज वहीं पे रहेंगे, कोई इरोजन नहीं देखने को मिलेगी, कोई ट्रांसपोर्टेशन नहीं देखने को मिलेगी या कोई डेपोजिशन नहीं देखने को मिलेगी अगर तो ग्रेविटी और ग्रेडियंट्स यहाँ पे नहीं है तो, ठीक है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये दोनों। सो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। सो प्लेलिस्ट आपको नीचे Class 11th की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है, सभी की मैंने प्लेलिस्ट बना दी है। अगर आप यहाँ पे Instagram, Facebook, ट्विटर यहाँ पे पेजेस को फॉलो कर सकते हैं, इनके भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। सो नेक्स्ट यहाँ पे सो एंडोजेनिक प्रोसेस में क्या होता है, अब यहाँ पे जो एनर्जी जो निकलती है वो धरती के अंदरों अंदर से निकलती है, ठीक है, तो उसे एंडोजेनिक प्रोसेस यहाँ पे बोला जाता है। सो यहाँ पे ये जो एनर्जी होती है सो मोस्टली जनरेट होती है ये रेडियो एक्टिविटी के कारण होती है, रोटेशनल या जो टाइडल फ्रिक्शन होती है उसकी वजह से होती है, और यहाँ पे जो हीट होती है धरती के अंदर से, ठीक है, इनकी वजह से यहाँ पे ये सभी फोर्सेज जो होती हैं वो उत्पन्न होती हैं। सो यहाँ पे ये जो एनर्जी होती है इसकी वजह से डायस्ट्रोफिज्म हो गया, वोल्केनिज्म हो गया, यहाँ पे लिथोस्फीयर में ये सारी एक्टिविटीज देखने को मिलती हैं जिनके बारे में आगे हम डिटेल में चर्चा करेंगे। अब यहाँ पे जो जियोथर्मल ग्रेडियंट्स हो गए और हीट फ्लो हो गया, अब इनकी वजह से यहाँ पे जो क्रस्टल की जो थिकनेस होगी, स्ट्रेंथ होगी यहाँ पे, अब यहाँ पे ये अलग-अलग देखने को मिलेगी, क्लियर है। कहीं पे यहाँ पे आपको बहुत यहाँ पे माउंटेन्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, यहाँ पे जो जियोथर्मल ग्रेडियंट्स की वजह से कहीं पे जो डिप्रेशंस होंगे वो यहाँ पे बढ़ जाती हैं, ठीक है, प्लेन एरियाज यहाँ पे बना दिए जाते हैं। सो अलग-अलग यहाँ पे वेरिएशन देखने को मिलती है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो एंडोजेनिक फोर्सेज होती है वो यूनिफॉर्म नहीं होती है, क्लियर है। किस प्रकार से अगर हम एग्जाम्पल लें, लेट्स सपोज कि यहाँ पे ये प्लेन एरिया और यहाँ पे क्या एक डिप्रेशन है, ठीक है, तो यहाँ पे जो एंडोजेनिक फोर्सेस है लाइक वोल्केनोज हो गए या अंदर जो इसके नीचे जो एक्टिविटीज होगी वो यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलेगी। लेकिन अब यहाँ पे जो जियोथर्मल ग्रेडियंट्स की वजह से, जैसे कि हमने लास्ट में भी बात की थी कि यहाँ पे जो मिट्टी के जैसे छोटे-छोटे कण हो गए, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो डिप्रेशन, अब इसे भी यहाँ पे भर दिया जाएगा, प्लेन एरिया यहाँ पे बना दिया जाएगा, तो यहाँ पे जो एंडोजेनिक फोर्सेस होगी वो यूनिफॉर्म यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगी, कहीं पे ज़्यादा देखने को मिलेगी, कहीं पे कम देखने को मिलेगी, क्लियर है। सो इसी वजह से यहाँ पे जो क्रस्टल सरफेस है वो भी अनइवन यहाँ पे देखने को मिलेगी, ये भी सेम देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। कहीं पे आपको माउंटेन्स, प्लेट्यूज देखने को मिलेंगे, प्लेन एरियाज देखने को मिलेंगे। सो यहाँ पे अलग-अलग यहाँ पे ये वेरिएशंस देखने को मिलेंगी। सो डायस्ट्रोफिज्म के बारे में यहाँ पे डिटेल में देख लेते हैं क्या होता है डायस्ट्रोफिज्म, यहाँ पे जिसे, अ, टेक्टोनिज्म बोला जाता है। अब यहाँ पे अब यहाँ पे लार्ज स्केल डिफॉर्मेशन देखने को मिलेगी अर्थ क्रस्ट में, ठीक है, बाय द नेचुरल प्रोसेसेस की वजह से होता है, यहाँ पे ह्यूमन इंटरफेरेंस कुछ भी नहीं होती है। और यहाँ पे ये जो डायस्ट्रोफिज्म है, यहाँ पे ये क्या होता है, एक स्लो प्रोसेस होता है। इसमें यहाँ पे ऐसे नहीं कि यहाँ पे कुछ साल में ही ये, ये जो प्रक्रिया यहाँ पे हो रही है, इसे मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाते हैं यहाँ पे इस प्रोसेस को होने में। और यहाँ पे ये क्या है कि एंडोजेनिक फोर्स है यहाँ पे, ठीक है, तो याद रखना है ये एंडोजेनिक फोर्स है यहाँ पे, डायस्ट्रोफिज्म यहाँ पे एक स्लो प्रोसेस यहाँ पे जो देखने को मिलता है। अब इसकी वजह से यहाँ पे कॉन्टिनेंटल जो कॉन्टिनेंट्स होते हैं इनकी फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, जो ओशन बेसिन्स होते हैं इनकी फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, mountain system, plateaus, rift valley हो गया, और भी बहुत सारे अदर फीचर्स होते हैं। सो ये मेनली जो लिथोस्फेरिक प्लेट मूवमेंट होते हैं या प्लेट टेक्टोनिक, ठीक है, जिसके बारे में हमने लास्ट चैप्टर्स में भी देखा था, और वोल्केनिक लोडिंग हो गया, फोल्डिंग हो गया, इन सभी की वजह से यहाँ पे ये सभी फॉर्मेशन इनमें होता है। बहुत लेंथी प्रोसेस होते हैं, मिलियंस ऑफ ईयर्स इन्हें लग जाते हैं। सो ये मेनली तीन टाइप्स होती हैं इनकी, टेक्टोनिक प्लेट्स, आइसोस्टैटिक मूवमेंट और इओस्टैटिक मूवमेंट। तीनों के बारे में हम यहाँ पे देख लेते हैं, आपको डिटेल में समझ आ जाएगा। अदरवाइज यहाँ पे जब यूपीएससी की यहाँ पे वीडियोस अपलोड की जाएंगी, ज्योग्राफी की डिटेल में यहाँ पे अपलोड की जाएंगी, ऐसी नोट्स के साथ यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन की जाएंगी ये। अभी जैसे कि हम यहाँ पे एंशिएंट हिस्ट्री यहाँ पे कर रहे हैं सो यूपीएससी के लिए, तो जो आर एस शर्मा यहाँ पे बेस्ट बुक मानी जाती है, प्लस यहाँ पे जो बीए की अलग अलग बुक्स हैं सभी को मैं यहाँ पे फॉलो करके इन्हें मिक्सअप यहाँ पे नोट्स बना रहा हूँ और अपलोड कर रहा हूँ। इन सभी की प्लेलिस्ट एंशिएंट हिस्ट्री की आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, चैनल के ऊपर आप जाके देख सकते हैं। तो टेक्टोनिक प्लेट्स के बारे में देख लेते हैं। सो टेक्टोनिक प्लेट्स यहाँ पे इसकी वजह से माउंटेन्स का निर्माण होता है, प्लेट्यूज का और प्लेन एरियाज इनका निर्माण देखने को मिलता है। सो यहाँ पे ये जो फोर्सेज होते हैं ये दो वे में लगती हैं, एक वर्टिकली फोर्स लगती है और एक हॉरिजॉन्टल फोर्स लगती है। सो, जो वर्टिकल फोर्स होते हैं ये अपवर्ड और डाउनवर्ड, मतलब अपवर्ड या डाउनवर्ड, ठीक है, तो यहाँ पे ये दो वे के साथ लगती है, जिसे कि एपिरोजेनिक बोला जाता है, एपेरोजेनिक मूवमेंट बोला जाता है। एपिरो का मतलब होता है कॉन्टिनेंट्स, मतलब कि यहाँ पे कॉन्टिनेंट्स का निर्माण देखने को मिलेगा। सो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे टाइप्स ऑफ वर्टिकल फोर्सेस के बारे में आगे। तो यहाँ पे पहला तो होता है अपवर्ड फोर्स, ठीक है, या अपलिफ्टमेंट भी इसे बोला जाता है, अपवर्ड जो फोर्स होती है। सो इसमें क्या होता है कि इसमें जो सो ये जो क्रस्ट के अंदर से लगती है, ठीक है, अब यहाँ पे जैसे ये प्लेन एरिया है, ठीक है, तो यहाँ पे वर्टिकल डायरेक्शन मतलब कि यहाँ पे अपवर्ड फोर्स यहाँ पे लगेगी, ऊपर की तरफ लगेगी। अब यहाँ पे ये plain area, so plain area यहाँ पे ये क्या बना देगा, इसे ऐसे टेबल लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे इसका निर्माण कर दिया जाएगा। तो अब यहाँ पे जिसे क्या बोला जाता है, अब इसे यहाँ पे प्लेट्यूज, ठीक है, या कॉन्टिनेंटल प्लेट्यूज बोला जाता है। तो जैसे हम अगर डायग्राम में देखें तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे प्लेन एरिया है, अब यहाँ पे अंदर से जो फोर्स लगेगी जिसकी वजह से यहाँ पे ये वाला जो पार्ट होगा ये ऊपर की तरफ यहाँ पे उठ जाएगा, तो इसे यहाँ पे क्या बोला जाता है, सो इसे कॉन्टिनेंटल प्लेट्यूज बोला जाता है। अब इसी में ही अब यहाँ पे अगर ओशनिक प्लेट्स के बारे में देखें, उसमें क्या होता है कि जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ होता है, ठीक है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या होता है यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे ये वाला जो हिस्सा होता है, यहाँ पे क्या है कोस्टल, यहाँ पे ये, तो यहाँ पे ये कोस्टल प्लेन एरिया देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे पानी में जो थोड़ा सा हिस्सा यहाँ पे डीप है, मतलब कि डूबा हुआ है यहाँ पे पानी के अंदर, सो ये क्या होता है यहाँ पे कॉन्टिनेंटल शेल्फ होता है। जैसे ये प्लेन एरिया हो गया, सो यहाँ से आपको जो कुछ एरिया होगा वो ऐसे इस प्रकार से देखने को मिलेगा और उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे पानी ही पानी यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे ये वाला जो हिस्सा होता है इसे क्या बोला जाता है, इसे कॉन्टिनेंटल शेल्फ बोला जाता है। अब यहीं पे यही प्रोसेस यहाँ पे होगा, जैसे कि यहाँ पे अपलिफ्टमेंट यहाँ पे होगा, अपवर्ड फोर्स यहाँ पे लगेगी। सो ये वाला जो हिस्सा होगा ये भी क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल इसके बराबर आ जाएगा, मतलब जो कोस्टल प्लेन एरिया होता है, ठीक है, उसके बिल्कुल बराबर हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे अपवर्ड फोर्स लगेगी यहाँ पे। क्लियर है? सो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा अपवर्ड फोर्स। अब सिमिलरली यहाँ पे जो डाउनवर्ड फोर्स होती है, अब इससे यहाँ पे क्या बोला जाता है, इसे सब्सिडेंस बोला जाता है। सो या इनवर्ड या डाउनवर्ड जो फोर्स होती है, अब ये क्या लगेगी, अब ये भी क्रस्ट के अंदर ही लगेगी। अब इसमें जो प्लेन एरियाज होंगे अब उसे यहाँ पे ट्रांसफॉर्म कर दिया जाएगा कॉन्टिनेंटल बेसिन में। अब जैसे यहाँ पे जो प्लेन एरियाज है, अब अंदर से फोर्स यहाँ पे लग रही है, ठीक है, अंदर से इसे अपनी तरफ नीचे की ओर खींचेगा, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, एक डिप्रेशन बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सो इस प्रकार से, इस प्रकार से यहाँ पे डिप्रेशन बन जाएगा। क्लियर है? तो इसे कॉन्टिनेंटल बेसिन बोला जाता है। सिमिलरली यहाँ पे जो कोस्टल प्लेन्स होते हैं वहीं पे भी यहाँ पे डाउनवर्ड फोर्स लगेगी, अब जिसकी वजह से ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ यहाँ पे बन जाएगा। क्लियर है? तो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा अपवर्ड और डाउनवर्ड फोर्स, जिसकी वजह से यहाँ पे ये जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ हो गया, ठीक है, या कॉन्टिनेंटल बेसिन हो गया, सो इसमें क्या-क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे। अब उसके बाद हम हॉरिजॉन्टल फोर्स के बारे में देख लेते हैं। अब यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल फोर्स होती है, या तो ये राइट या लेफ्ट डायरेक्शन में यहाँ पे देखने को मिलेगा, जिसे ओरोजेनिक बोला जाता है। ओरो का मतलब होता है माउंटेन, मतलब कि यहाँ पे माउंटेन्स का निर्माण देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे इसकी टाइप्स के बारे में देख लेते हैं। पहली टाइप है यहाँ पे कंप्रेसिव फोर्स। यहाँ पे जो मूवमेंट देखने को मिलेगी टू लिथोस्फेरिक प्लेट्स के बीच में। अब यहाँ पे ये क्या करेंगे, ये दोनों को अपनी तरफ यहाँ पे खींचेंगे, ठीक है, मतलब कि कंप्रेस, दोनों एक दूसरे को कंप्रेस करने की यहाँ पे कोशिश करेंगे, तो यहाँ पे कंप्रेसिव फोर्स लगेगी इनके बीच में। अब यहाँ पे ये जो रॉक लेयर्स होगी यहाँ पे, अब वो क्या होंगे, यहाँ पे रिंकलिंग होना शुरू हो जाएगा अर्थ क्रस्ट के ऊपर, जिसकी वजह से यहाँ पे फोल्डिंग माउंटेन्स जो होते हैं उनका निर्माण देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं कि जिस प्रकार से यहाँ पे जो प्लेट है, अब यहाँ पे क्या लग रहा है, यहाँ पे कंप्रेसिव फोर्स यहाँ पे लग रही है, जिसकी वजह से यहाँ पे यहाँ पे जो रॉक लेयर्स होंगी उनमें यहाँ पे रिंकलिंग देखने को मिलेंगी। मतलब कि यहाँ पे जब कंप्रेस हो जाएगा यहाँ पे, तो एक तो यहाँ पे जो अपवर्ड पार्ट होगा उसे यहाँ पे एंटीक्लाइन बोला जाता है, और जो यहाँ पे लोअर पार्ट जो होगा उसे सिंकलाइन बोला जाता है यहाँ पे। क्लियर है। सो यहाँ पे जो अपर पार्ट होता है यहाँ पे, या रिजेस जिसे बोला जाता है उसे यहाँ पे एंटीक्लाइंस बोला जाता है, डाउनवर्ड या उसे वैली जिसे बोला जाता है उसे सिंक्लाइंस बोला जाता है। अब यहाँ पे पूरे विश्व में अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा यहाँ पे जो मेनली माउंटेन्स देखने को मिलेंगे वो इस वे में बनते हैं, यानी कि कंप्रेसिव जो फोर्स होती है, यानी कि जो फोल्डिंग माउंटेन्स होते हैं उनके यहाँ पे बने होते हैं। सो यहाँ पे जो माउंटेन रेंजेस जैसे कि आपको अपलेंचिन्स हो गया यूएसए में देखने को मिलेगा, यूराल्स यूरेशिया में देखने को मिलेगा। यूरेशिया मतलब यूरोप और एशिया, ठीक है, दोनों का यहाँ पे मिक्स। सो मैप वगैरह में डिटेल में देखेंगे जब हम यूपीएससी के लिए ज्योग्राफी की यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करेंगे डिटेल में। अरावलीस हो गया, इंडिया में हो गया, तो इन्हें यहाँ पे मिलियंस ऑफ ईयर्स लगे इन्हें बनने के लिए हॉरिजॉन्टल प्लेट मूवमेंट की वजह से, और इन्हें ओल्ड फोल्ड माउंटेन्स बोला जाता है। हिमालयस, रॉकीज, एल्प्स, एंडीज, ठीक है, यहाँ पे ये यंग फोल्ड माउंटेन्स है यहाँ पे। क्लियर है। सो आई होप आपको यहाँ पे समझ में आया होगा। सो इवन कि यहाँ पे जो मूवमेंट्स हैं आज के समय में यहाँ पे कॉन्टिन्यूसली यहाँ पे मूव कर रही है यहाँ पे, और आज के समय में भी यहाँ पे ये बनते जा रहे हैं, मतलब कि माउंटेन्स यहाँ पे इनका निर्माण हो रहा है। यहाँ पे बहुत स्लो प्रोसेस होता है, जैसा कि यहाँ पे पहले भी बताया गया कि इन्हें मिलियंस ऑफ ईयर्स यहाँ पे लग जाते हैं ये प्रोसेसेस में। क्लियर है। सो नेक्स्ट मूव करते हैं। सो अगर आपको नोट्स चाहिए बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर यहाँ पे पीडीएफ फाइल के फॉर्मेट में कमेंट सेक्शन में नंबर गिवन है, आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं टेंसाइल फोर्स। यहाँ पे सेकंड जो फोर्स है इसके बारे में हम यहाँ पे देख लेते हैं। सो, यहाँ पे जब प्लेट्स ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करती है या इनके ऊपर जब स्ट्रेसेस आता है लिथोस्फेरिक, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पे इनमें फिशर्स यहाँ पे जनरेट होता है या फ्रैक्चर्स, ठीक है, यहाँ पे टूट जाती हैं यहाँ पे जो दरारें आती हैं इनमें। सो, यहाँ पे जिसकी वजह से क्या होता है कि डिस्प्लेसमेंट होना शुरू हो जाती है रॉक स्ट्रक्चर की, जिसे फोल्टिंग कहा जाता है। क्लियर है। सो इसकी वजह से ब्लॉक माउंटेन्स का निर्माण होता है या रिफ्ट जो वैलीज होती है उनका निर्माण होता है इसकी वजह से। तो यहाँ पे डायग्राम में देख लेते हैं। सो यहाँ पे ऑपोजिट डायरेक्शन में यहाँ पे ये जो फोर्स होती है, ठीक है, टेंशन या टेंशियल यहाँ पे जो फोर्स होती है, सो जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होगा, अब जैसे कि यहाँ पे let's suppose कि यहाँ पे ये प्लेट्स हैं, तो यहाँ पे जब इनके ऊपर टेंशियल फोर्स यहाँ पे लगेगी, ठीक है, यहाँ पे ए बी सी, अब या तो ये वाले जो पोर्शन होंगे या तो ये ऊपर की तरफ मूव करेंगे या नीचे की तरफ यहाँ पे मूव करेंगे, ठीक है। तो लेट्स सपोज यहाँ पे जब इनके ऊपर यहाँ पे फोर्स लग रही है तो यहाँ पे या तो यहाँ पे ये दोनों नीचे चले गए, ठीक है, या तो फिर यहाँ पे ये जो सेंटर वाला हिस्सा है या ये नीचे चला गया, ठीक है। तो इस प्रकार की यहाँ पे वेरिएशन यहाँ पे देखने को मिलती है। सो, अब यहाँ पे ये जो ऊपर की तरफ यहाँ पे जो हिस्सा चला जाता है उसे हॉर्स्ट या ब्लॉक माउंटेन बोला जाता है, और जो नीचे की तरफ यहाँ पे हिस्सा चला जाता है उसे ग्रैबन या रिफ्ट वैली बोला जाता है, ठीक है। जो नीचे की तरफ यहाँ पे हिस्सा चला जाता है ग्रैबन, और यहाँ पे जो ऊपर यहाँ पे हिस्सा चला जाता है उसे होर्स्ट या ब्लॉक माउंटेन्स बोला जाता है। क्लियर है? सो इस प्रकार से यहाँ पे ये इनकी फॉर्मेशन देखने को मिलती है ब्लॉक माउंटेन्स की। सो विंध्या सतपुरा रेंजेस जो इंडिया में हो गया, या वॉस जो नॉर्थ ईस्टर्न फ्रांस में हो गया, ब्लैक फॉरेस्ट माउंटेन्स जर्मनी में हो गया। सो ये ब्लॉक माउंटेन्स की यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल देखने को मिलेगी। और जो डेथ वैली यूएसए में हो गया, सो ये ग्रैबन यहाँ पे ये देखने को मिलेगा। क्लियर है? सो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। नेक्स्ट यहाँ पे आइसोस्टैटिक मूवमेंट के बारे में अगर तो देखें तो इसकी वजह से यहाँ पे क्या होता है, एक बैलेंस स्ट्रक्चर यहाँ पे धरती की सतह के ऊपर देखने को मिलती है, मतलब जो कॉन्टिनेंटल एरिया होता है। अब जैसे कि यहाँ पे जो लेट्स सपोज कि यहाँ पे माउंटेन रेंजेस है, अब यहाँ पे अलग-अलग प्रोसेसेस की वजह से यहाँ पे इरोजन देखने को मिलेगा। इरोजन की वजह से यहाँ पे, अ, मिलियंस ऑफ ईयर्स में जैसे कि यहाँ पे ये जो प्लेन एरिया बन जाएगा, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे समतल यहाँ पे प्लेन एरिया देखने को मिलेगा। सो इस प्रोसेस, अ, प्रोसेस को क्या बोला जाता है, इसे आइसोस्टैटिक मूवमेंट बोला जाता है। क्लियर है? सो यहाँ पे अलग-अलग इरोजन एक्टिविटीज देखने को मिलेगी जिसकी वजह से यहाँ पे ये बिल्कुल प्लेन एरिया हो जाएगा। क्लियर है? सो इसे आइसोस्टैटिक बोला जाता है। अगर यही सेम ओशनिक प्लेट्स में देखने को मिलेगा, मतलब समुद्र के नीचे देखने को मिलेगा, तो उसे क्या बोला जाता है, उसे यूस्टैटिक मूवमेंट देखने को बोला जाता है। ठीक है। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं वोल्केनिज्म के बारे में देख लेते हैं। सो, इसमें क्या है कि वोल्केनोस यहाँ पे सिंपली डिफाइन कर सकते हैं कि इसे यहाँ पे जो अर्थ क्रस्ट का यहाँ पे ओपन होना है, जिसमें से जो मोल्टन मटेरियल होता है पिघला हुआ, ठीक है, तो वो बाहर आना धरती की सतह पे, ठीक है, जो धरती के नीचे से। अब यहाँ पे ये जो मटेरियल होता है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं डायग्राम में कि अंदर यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, मैग्मा। तो यहाँ पे ये जो मैग्मा होता है वेंट के जरिए यहाँ पे ये बाहर आ जाता है, ठीक है। तो ये अंदर क्या होता है, मैग्मा, जब ये धरती की सतह के ऊपर आ जाता है तो इसे लावा बोला जाता है। क्लियर है। तो यहाँ पे जो मटेरियल होता है इसमें lava, ash, hot molten rocks हो गया, स्टीम हो गया, गैस, सॉलिड रॉक पार्टिकल्स, ये सभी मटेरियल से ये मिलके बना होता है। अब यहाँ पे जो वोल्केनोज का जब यहाँ पे ये ओपनिंग, यहाँ पे ये जो द्वार होता है, ठीक है, इसे मेनली क्या बोला जाता है, इसे वेंट बोला जाता है। अब जो वोल्केनिक इरप्शंस, यहाँ पे जो लंबे लंबे यहाँ पे क्रैक्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, जैसे यहाँ पे क्रैक्स आ गया, यहाँ पे क्रैक आ गया, अब इनके जरिए यहाँ पे जो मैग्मा होता है वो बाहर निकलता है, तो इस प्रक्रिया को क्या बोला जाता है, इसे फिशर इरप्शन बोला जाता है। क्लियर है, मतलब जो दरारें आ जाती है उससे भी यहाँ पे जो मैग्मा होता है वो बाहर आ जाता है। सो, यहाँ पे इनकी जो फ्रीक्वेंसी ऑफ इरप्शन है, ठीक है, यहाँ पे जो फट फटना हो गया वोल्केनोज वोल्केनोज का, तो इसे हम तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। सो, तीनों को हम यहाँ पे देख लेते हैं। सो, आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे जो लावा है ये बाहर आता हुआ, ठीक है, यहाँ पे अलग अलग गैसेस प्रोड्यूस होती हैं। सो फर्स्ट यहाँ पे एक्टिव वोल्केनोज, एक्टिव वोल्केनोज यहाँ पे इन्हें लिविंग वोल्केनोज भी बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पे अक्सर ये इरप्ट होते रहते हैं, फटते रहते हैं। सो इनमें से गैसेस, ऐश, लावा हो गया, रॉक पार्टिकल हो गया, ये सब कुछ यहाँ पे बाहर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो अलग अलग एग्जाम्पल यहाँ पे देखने को मिलेंगी, जैसे माउंट किलाऊ हवाई में हो गया, माउंट एटना हो गया, ठीक है। सो यहाँ पे अलग अलग बैरन आइलैंड यहाँ पे इंडिया में देखने को मिलेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। सो ये एक्टिव जो वोल्केनो भारत में पाया जाता है, कहाँ पे पाया जाता है ये आप लोगों ने नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। तो नेक्स्ट यहाँ पे डोरमेंट वोल्केनोस की बात करें, डोरमेंट वोल्केनोस यहाँ पे वो वोल्केनोज होते हैं जो काफ़ी लंबे समय से फटे नहीं है, इसीलिए इन्हें स्लीपिंग वोल्केनोस भी बोला जाता है। मतलब कि ये सो चुके हैं क्योंकि ये फटे नहीं है काफ़ी लंबे समय से, मतलब सोए हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा नुकसान लेके आते हैं लाइफ में। सो माउंट माउना की हवाई में हो गया, ठीक है, फ्यूजियामा जापान में हो गया। सो इस प्रकार से इसकी एग्जाम्पल यहाँ में देखने को मिलेगी। एक्सटिंक्ट वोल्केनोज यहाँ पे इनएक्टिव होते हैं, ठीक है, इसीलिए इन्हें डेड वोल्केनोज बोला जाता है, मतलब कि ये फटे नहीं है, पास्ट में भी नहीं फटे हैं और फ्यूचर में भी इनकी फटने की कोई संभावना नहीं है, तो इसीलिए इन्हें एक्सटिंक्ट मतलब ये विलुप्त हो चुके हैं, मतलब ये मर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इरप्ट नहीं हुए हैं काफ़ी लंबे समय से, ठीक है। तो माउंट किलीमंजारो हो गया, माउंट वार्निंग ऑस्ट्रेलिया में हो गया, एल्ब्रस रशिया में हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक्टिव वोल्केनो जो लगातार फटते रहते हैं। डोरमेंट यहाँ पे, ठीक है, इस प्रकार से, मतलब काफ़ी लंबे समय से नहीं फटे हैं, लेकिन यहाँ पे चांसेस हैं ये फट सकते हैं। सो यहाँ पे जो एक्सटिंक्ट वोल्केनो, डेड वोल्केनोज बोला जाता है, सो ये कभी भी यहाँ पे पास्ट में भी नहीं फटे हैं और ना ही फ्यूचर में फटने वाली हैं, इनका कोई इस प्रकार से नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं, नोट क्या है कि मैनी बहुत सारे जो एक्टिव वोल्केनोज होते हैं जो सर्कुलर बेल्ट में पाए जाते हैं पैसिफिक ओशंस के अराउंड, ठीक है, और यहाँ पे जो आइलैंड्स होते हैं इनमें भी, सो इन्हें क्या बोला जाता है, इन्हें पैसिफिक रिंग ऑफ फायर बोला जाता है। सो ये इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, तो ये आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक्टिव वोल्केनोज पाए जाते हैं, ठीक है, जो लगातार यहाँ पे फटते रहते हैं। सो आई होप आपको पार्ट नंबर वन समझ में आया होगा। सो नेक्स्ट हम पार्ट नंबर टू में स्टार्ट करेंगे। इसके आगे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर देना।